Hello guys, welcome back to our channel Sharma Technicals. एक बार फिर आपकी सेफ्टी वीडियो में स्वागत है। आज की वीडियो tyre से रिलेटेड है, जो कि गाड़ी का सबसे महत्वपूर्ण भाग है, जो कि गाड़ी को पूरा रन कराता है। तो आज साथियों, tyre में सबसे पहले बात करते हैं कि गाड़ी में चार tyre जो विजिबल होते हैं, हमें दिखाई देते हैं, जिन पर गाड़ी चलती है, वो किस तरह के होने चाहिए। सबसे सबसे ज़रूरी चीज़ यह है कि गाड़ी में tyre जो है बिना रैशेस के होने चाहिए, साफ़ होने चाहिए, बार बार उनमें पंचर ना हो, इस स्थिति का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं गाड़ी के tyre. Tyre अधिकतर अगर आपने देखा हो तो मेजर सर्विस पर आगे वाले tyre पीछे और पीछे वाले tyre को आगे कर दिया जाता है। कारण क्या है, आगे वाले tyre जो है सबसे ज़्यादा घिसते हैं। और कभी भी आप जाएं तो सर्विस स्टेशन जो है वो ऑथराइज होना चाहिए, क्योंकि उनके पास बेहतर टूल इक्विपमेंट होते हैं और वो अच्छी तरह से ऑथराइज होने की वजह से ना देखभाल भी अच्छी कर पाते हैं। उनके पास थोड़ा सा प्रेशर भी रहता है ऑथराइज डीलरशिप पे, तो इसलिए कभी भी आप सर्विस करवाएं तो ऑथराइज से करवाएं। और जब बात करते हैं tyre की, तो tyre साथियों इस प्रकार होना चाहिए कि हमारे जब भी हम tyre चेंज करवाएं तो हमें उसके बारे में पता होना चाहिए कि tyre कब बना है, tyre की मैन्युफैक्चरिंग date क्या है। और मैन्युफैक्चरिंग date कर, पता करने का कोई बड़ा वो नहीं है, इसको आप tyre पर ही पता कर सकते हैं। tyre पर बाकायदा मैन्युफैक्चरिंग वीक और जो ईयर होता है वह लिखा होता है।
तो ये है साथियों, जैसा कि आपको दिख रहा है कि अपोलो का tyre है और ये 215 60 आर सोलह का इसका डाया है और ये 26 और 20 जो दिखा हुआ है यहाँ पर, ये छब्बीस, छब्बीसवां वीक और 2020 इसकी मैन्युफैक्चरिंग date है कि ये जून 2020 का बना हुआ tyre है। तो कभी भी आपको पता करना हो कि हमारा जो tyre है वो कब बना है, तो इसको आप देखकर जानकारी ले सकते हैं कि हमारा tyre ज़्यादा पुराना तो नहीं है।
तो साथियों इस प्रकार आप tyre के बारे में मैन्युफैक्चरिंग date पता कर सकते हैं, और ताकि आपको ये भी रहे कि ज़्यादा पुराना tyre गाड़ी में यूज ना करें, क्योंकि वो पड़ा पड़ा भी ख़राब हो सकता है, उसकी रबड़ जो है वो ख़राब हो सकती है और जब भी आप गाड़ी में चलाएं वो क्रैक हो सकती है। इसलिए कभी भी आप नया tyre चेंज करवाएं, ख़रीदने जाएँ तो मैन्युफैक्चरिंग date ज़्यादा पीछे की या ज़्यादा दूर की ना हो, कोशिश करें कि वह आसपास की date का tyre ही यूज करें। ठीक है साथियों, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें और चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें। Thank you.